हाय, मैं हूं मोहित, आप देख रहे हैं technical vats. तो दोस्तों ये रहा मेरे हाथ में iPhone 6s। इसे मैंने ऑर्डर किया था 2gud से लाइक न्यू कंडीशन में। और दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं ये एक सोलह जीबी वाला वेरिएंट है। इसे मैंने ऑर्डर किया था मात्र साढ़े नौ हज़ार में लाइक न्यू कंडीशन में। और दोस्तों जिसे भी iPhone 6s का अनबॉक्सिंग वीडियो देखना है या फिर रिव्यू वीडियो देखना है, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग जाके देख सकते हो। और उसमें मैंने आप लोगों को बताया है क्या आप लोगों को यहाँ पे रिफर्बिश्ड मोबाइल बाय करना चाहिए या फिर बाय नहीं करना चाहिए 2gud से। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं क्या आप लोगों को 2022 में iPhone 6s को बाय करना चाहिए या फिर बाय नहीं करना चाहिए, अगर बाय करना चाहिए तो किस कंडीशन में बाय करना चाहिए, मैं सारा कुछ बताने वाला हूं आप लोगों को इसी वीडियो में। तो आप लोगों को यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, इस वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखना है। तो आइए दोस्तों आज की इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। वहीं दोस्तों सबसे पहले मैं बिल्ड और डिजाइन के बारे में बात करूं इसी iPhone 6s का, तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं ये जो iPhone 6s है ये एल्यूमिनियम बॉडी के साथ आता है और एल्यूमिनियम फ्रेम के साथ आता है। और अगर आप लोग इस फोन को मतलब कि iPhone 6s को 2022 में बाय करते हो तो आप लोगों को ये एकदम प्रीमियम फील कराने वाला है, क्योंकि ये काफी स्लिम फोन है और ये काफी लाइट वेट निकल के आता है। मैं दोस्तों वेट के बारे में बात करूं तो इस फोन का वेट निकल के आता है 143 ग्राम। अगर आप लोग इसको हाथ में उठाते हो तो आप लोगों को यहाँ लगेगा ही नहीं कि आप लोगों ने एक फोन को हाथ में लिया है, मतलब ये काफी ज्यादा लाइट वेट है। अगर आप लोग इस फोन को पॉकेट में कैरी करते हो तो आप लोगों को यहाँ लगेगा ही नहीं कि आपके पैकेट में यहाँ पे कुछ है, मतलब कि इजी टू ये कैरी है। आप लोग इस फोन को कहीं भी ले जा सकते हो। और अगर इस फोन को जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि हाथ में उठाते हो तो ये एकदम भारी फील नहीं होने वाला है, क्योंकि इसका काफी कम वेट है 143 ग्राम का, और ये काफी प्रीमियम लुक के साथ आता है। तो चलिए अब मैंने यहाँ पे बिल्ड और डिजाइन के बारे में बात कर लिया है, अब मैं बात कर लेता हूँ डिस्प्ले की। तो देखिए भाई इसमें हम लोगों को 550 निट्स का ब्राइटनेस अवेलेबल मिलता है, 720p में आप लोग यूट्यूब पे वीडियोस को देख सकते हो। और आप लोग इस फोन को अगर धूप वगैरह में यूज करते हो तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि इस फोन में हम लोगों को 550 निट्स का ब्राइटनेस अवेलेबल मिलता है। तो डिस्प्ले के मामले में भी यहाँ पे ये बेहतर निकल के आता है। वहीं दोस्तों अब मैं सेल्फी कैमरा के बारे में बात करूँ तो iPhone 6s आता है 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा के साथ। लेकिन दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि आप लोगों को इसमें 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा तो मिलता है। अगर 10,000 के प्राइस रेंज में कोई भी ऐसा फोन को खरीदते हो, मैं आप लोगों को गारंटी के साथ बोलता हूं आप लोगों को किसी फोन में ऐसा सेल्फी नहीं मिलने वाला है जैसा आप लोगों को iPhone 6s में मिलता है। मतलब कि जो इसमें आप लोगों को डिटेलिंग मिलता है काफी बेहतरीन मिलता है। मतलब कि साढ़े नौ से दस हजार के प्राइस रेंज में आप लोगों को यहाँ पे बेटर सेल्फी मिलने वाला है। वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूं तो बैक साइड में हम लोगों को अवेलेबल मिलता है सिंगल 12 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और बगल में हम लोगों को एक एलईडी फ्लैश भी देखने को मिलता है।
तो दोस्तों लेकिन मैं आप लोगों को ये बोलना चाहता हूँ कि अगर आप लोग डे लाइट में फोटो को क्लिक करते हो तो आप लोगों को यहाँ पे एवरेज कैमरा मिलता है, मतलब कि ठीक ठाक आप लोगों को यहाँ पे फोटो आने वाला है। लेकिन दोस्तों आप लोग यहाँ पे सेल्फी कैमरा के बारे में बात करो या फिर रियर कैमरा के बारे में बात करो, अगर आप लोग यहाँ पे लो लाइट में फोटो को क्लिक करते हो तो ये उतना बेहतरीन काम नहीं करता है। मतलब कि दोस्तों ये जो दोनों कैमरा है, रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा, लो लाइट में उतना अच्छा काम नहीं करता है। तो खैर आप लोग यहाँ पे साढ़े नौ या दस हजार रुपये में ज़्यादा कुछ उम्मीद भी नहीं कर सकते हो। वही दोस्तों मैं प्रोसेसर के बारे में बात करूँ तो इसमें हम लोगों को मिलता है ए नाइन बायोनिक चिप, मतलब कि इस फोन में आप लोग यहाँ पे गेमिंग वगैरह भी कर सकते हो, परफॉर्मेंस भी आप लोगों को इस फोन में अच्छा मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि आप लोग इस फोन में डेफिनेटली गेम, गेम तो खेल सकते हो, लेकिन दोस्तों ये गेमिंग फ़ोन है नहीं, क्योंकि दोस्तों इस फोन में हम लोगों को बहुत ही स्मॉल डिस्प्ले मिलता है, ये गेमिंग के लिए बना ही नहीं है। मतलब कि 5 इंच से भी हम लोगों को इसमें कम डिस्प्ले मिलता है, शायद इसमें 4.7 इंच का हम लोगों को डिस्प्ले अवेलेबल मिलता है। और दोस्तों मैं बैटरी के बारे में बात करूँ तो इसमें लगभग हम लोगों को सत्रह सौ एम एच का बैटरी मिलता है, प्लस 5 वाट का हम लोगों को चार्जिंग मिलता है। तो इसलिए मैंने आप लोगों को बोला कि ये फ़ोन गेमिंग के लिए बना ही नहीं है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला सत्रह सौ एम एच का लगभग इसमें बैटरी हम लोगों को देखने को मिलता है। अगर आप लोग नॉर्मल यूज़ करते हो तो आप लोग का एक दिन का बैटरी बैकअप जरूर देने वाला है iPhone 6s। तो दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे हैवी यूजर हो तो मैं आप लोगों को बोलूंगा कि आप लोगों को यहाँ पे दिन में इस फोन को दो बार चार्ज करना पड़ेगा। अगर आप लोग यहाँ पे ज़्यादा गेम वगैरह खेलते हो तो ये पूरा दिन नहीं चलने वाला है, मतलब कि तीन से चार घंटा ही लगभग आप लोग का यहाँ पर बैटरी देने वाला है। अगर लगातार यहाँ पे दो से तीन घंटा मतलब कि गेमिंग करते हो इस फोन में तो दो से तीन घंटा में ये फोन बंद हो जाएगा। तो मैंने आप लोगों को बता दिया बैटरी के बारे में। अब दोस्तों मैं बता देता हूँ टच आईडी के बारे में। इसका जो टच आईडी है ये प्रॉपर काम करता है, मतलब कि देखिए अब जो आईफोन आता है आईफोन 11, 12, एक्स, वे सारे में हम लोगों को टच आईडी नहीं मिलता है। प्लस इसमें आप लोगों को टच आईडी तो मिलता है, प्लस इसमें आप लोगों को 3.5 mm जैक मिलता है। मतलब कि आज के ज़माने में आईफोन जो है 3.5 mm जैक हटा ही दिया। तो दोस्तों चलिए अब मेरा क्या मानना है, क्या आप लोगों को इस फोन को बाय करना चाहिए 2022 में या फिर बाय नहीं करना चाहिए। देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि अगर आप लोगों को एक लाइट वेट फ़ोन चाहिए, छोटा डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए, या फिर आप लोगों को यहाँ पे एक सेकेंडरी फ़ोन चाहिए, तो मेरे विचार से आप लोगों को यहाँ पे डेफिनेटली बाय करना चाहिए। या फिर दोस्तों आप लोगों को एक एप्पल का ही फ़ोन चाहिए दस हज़ार के फ़ोन में, और जिसमें आप लोगों को सिक्योरिटी बढ़िया मिलता हो, मतलब कि आईफोन में जो हम लोगों को सिक्योरिटी मिलता है वह आप लोगों को एंड्रॉयड में भी नहीं मिलता है। तो दोस्तों उस कंडीशन में भी आप लोग यहाँ पे इस फ़ोन को बाय कर सकते हो। लेकिन दोस्तों किस कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पे इस फ़ोन को बाय नहीं करना चाहिए। देखिए आप लोग यहाँ पे हैवी यूज़र हो तो आप लोगों को इस फ़ोन को बाय नहीं करना चाहिए। गेमिंग खेलना है, मतलब गेम खेलना है तो आ, तो भी आप लोगों को इस फोन को बाय नहीं करना चाहिए। या फिर दोस्तों अगर आप लोगों को एक बेटर कैमरा चाहिए, बेटर रियर कैमरा चाहिए, तो भी आप लोग के लिए ये फोन बिल्कुल नहीं बना है।
अगर आप लोगों को एक मतलब छोटा फ़ोन चाहिए, मतलब कि आप लोग मल्टीटास्किंग वगैरह करते हो, तो आप लोग इस फ़ोन को बाय कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोगों को किस कंडीशन में इस फ़ोन को बाय करना चाहिए या फिर किस कंडीशन में इस फ़ोन को बाय नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हाँ, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलना। तब तक के लिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।